Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, ये जो रीडिंग होने वाली है ये आपके पार्टनर की रात की फीलिंग्स के ऊपर है, ठीक है। जो लोग भी अपने पार्टनर के बारे में जानना चाहते हैं कि उनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, आज रात वो क्या महसूस कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, उनके अंदर क्या चीज़ें चल रही है, क्या आप ही ओवर थिंकिंग कर रहे हो या आपके पार्टनर भी कर रहे हैं, ठीक है। सो क्या फीलिंग्स हम वो चेक करने वाले हैं, ठीक है। देखने वाले हैं कि आपके पार्टनर आपके लिए रात को क्या फील करते हैं, कैसा महसूस करते हैं, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, ठीक है। सो आपको करना है, आपको अच्छे से अपने पार्टनर का ध्यान करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। बस मुझे बताएं मेरे व्यूवर्स, जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हो उस पर्सन की क्या फीलिंग्स है, आज रात वो क्या सोच रहे हैं। हम्म six of swords, six of pentacles. हो सकता है सिक्स सिक्स नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिख रहे हो, ठीक है। नंबर सिक्स विक्ट्री का होता है। Five of wands, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, ten of pentacles, king of wands, six of wands. मैंने कहा था ना नंबर सिक्स जो है वो विक्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, अबंडेंस को रिप्रेजेंट करता है। सो, किसी तरीके का विक्ट्री, अबंडेंस आपके पार्टनर को रिसीव हुआ है, ठीक है। रिसेंट पास्ट की एनर्जी है, या हो सकता है आज ही इनको ये रिवॉर्ड मिला हो, या इनको किसी तरीके का प्रमोशन, फाइनेंशियली कुछ अच्छा गेन करा है आपके पार्टनर ने, ठीक है। मनी रिलेटेड कुछ अच्छा मिला है इनको डेफिनेटली, जिसके कारण ये खुद को बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं, ठीक है। बट लव के मामले में तो भाई यही सिचुएशन रहने वाली है। थ्री ऑफ सोर्ड्स, लव के मामले में इनको कुछ अच्छा नज़र नहीं आता, कुछ अच्छा नहीं देख पाते ये, ठीक है। किंग ऑफ पेंटिकल्स, सो आपके राजा रानी इस टाइम पे बहुत ज़्यादा अबंडेंट है, ठीक है। वो है पैसे से डेफिनेटली, इनके लाइफ में पैसा बहुत अच्छा खासा आ रहा है या इनको प्रॉफिट बहुत अच्छा हो रहा है, किस तरीके का कोई प्रमोशन या कुछ तो इनको मिला है जो आपसे शेयर करना चाहते हैं। बट इनको ऐसा लगता है कि जब भी ये आपके पास आते हैं या किस तरीके से ये आपको लाइक अपनी फीलिंग्स बताते हैं, सो आप दोनों में लड़ाई झगड़े तो कंपलसरी है, वो होना ही है, किसी तरीके का आर्गूमेंट होना ही है। उससे अच्छा है कि डिस्टेंस में रहा जाए, ठीक है। बट चांसेस uh, हैं कि आपके पर्सन आपकी तरफ लौटने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। स्ट्रांगली ये मन बना रहे हैं, किसी भी तरीके से खुद को रेडी कर रहे हैं कि आप तक पहुँचे, आपके पास पहुँचे, ठीक है। आप तक आना चाहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ये किसी तरीके से आपसे कनेक्शन में आना चाहते हैं, बट कोई ना कोई तो है, ठीक है। या तो कोई तो है इनके लाइफ में या इनकी फैमिली या कोई है जिसको लाइक साथ में लेके इनको चलना है, ठीक है। ये अकेले सिंगल नहीं रह सकते बिकॉज इनके पास बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं इनके ऊपर। सो किसी भी तरीके से लाइक ये खुद के लिए कोई स्टेप नहीं ले सकते या खुद की खुशी के लिए कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। जो है सो फैमिली है, जो है सो लोग हैं, सो इनको ऐसा लगता है कि लोगों के लिए जीना या फैमिली के लिए कुछ करना वो बेटर होता है, ठीक है, ज़्यादा अच्छा होता है। बट डेफिनेटली ये खुश भी बहुत ज़्यादा है बिकॉज इनके लाइफ में कुछ ना कुछ इनको मिला है, कोई अचीवमेंट मिली है जिसकी वजह से ये खुश है, बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं। इनके अंदर एक किंग वाली एनर्जी या क्वीन वाली एनर्जी बिल्ड हो रही है। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। सो लव के मामले में तो कहीं ना कहीं इनका भाई हार्ट ब्रेक हुआ है, ठीक है। किसी तरीके का स्टक ये फील कर रहे हैं, स्टकनेस फील कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। इनको ऐसा लग रहा है कि ये स्टक हो चुके हैं। Clarify the three of swords, ये ऐसा टूटा हुआ सा महसूस क्यों कर रहे हैं? थ्री ऑफ कप्स को क्लेरिफाई करें यूनिवर्स, मैसेजेस दीजिए, इतना टूटा हुआ सा क्यों महसूस कर रही है? अच्छा, the empress, the emperor, wow so beautiful. हाय ये energy, <laughs> four of pentacles, wheel of fortune. Okay, so आपके पर्सन ये टूटा हुआ सा महसूस इसीलिए कर रहे हैं बिकॉज ये आपको देख रहे हैं एक एम्परर एम्प्रेस की एनर्जी में, ठीक है। एम्परर एंड, जब एक एम्प्रेस और एक एम्परर जब मिलते हैं, ठीक है, सो क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। आप देख सकते हो किस तरीके से ये एम्प्रेस जो ये लेडी है, कितनी लग्जूरियस लाइफ है इसकी, कितनी अच्छे से ये एक सोफे पे बैठी है, राइट। एंड यहाँ पे आप देखो कि द एम्परर है वो भी अपने पावर में, अपने पोजीशन पे कहीं ना कहीं खुद पे बहुत ज़्यादा इसको एटीट्यूड है कि येस आई एम, मैं हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, मैं जो डिसीजन चाहूँ मैं वो ले सकता हूँ, ठीक है। ये एक न्यायाधीश पर्सन को भी रिप्रेजेंट करता है, जो पर्सन अपनी लाइफ में किसी तरीके का कोई निर्णय लेता है, कोई डिसीजन लेता है, जस्टिस करता है लोगों के साथ, ठीक है। सो ये इनका वर्क हो सकता है या इनको अच्छा लगता है लोगों को सलाह देना, गाइड करना, हीलर हो सकते हैं, या आप खुद टैरो रीडर हो या इन tarot reading देखना बहुत ज़्यादा आपको अच्छा लगता है, ठीक है। या हो सकता है कि ये कोई ना कोई ऐसे पोजीशन पे लाइक आप मान लो कि लोग इनकी बातें मानते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे गाइडर हो सकते हैं, गुरु हो सकते हैं, ये टीचिंग करते हैं या ये लोगों को पढ़ाते हैं, ठीक है। ऐसे भी कुछ चीज़ें हो सकती है जहाँ पे इनको कुछ चीज़ गाइड करता हो, करना होता होगा या देख रेख करते हैं, बट ये आपको भी ऐसे पोजीशन पे देख रहे हैं, पावर में देख रहे हैं जहाँ पे आप भी अपने पावर अपने पोजीशन पे बैठे हुए। सो ये आपको ना बहुत ही एक ब्यूटीफुल लेडी, एक बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी में ये आपको देख पा रहे हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पे, सो छुपाते बहुत कुछ है ये आप। परफेक्ट डिवाइन टाइमिंग का वेट करते हुए नजर आ रहे हैं। किस तरीके से आप दोनों के लव रिलेशनशिप पर डिवाइन टाइमिंग इन्वॉल्व है। एंड ये पर्सन जो है आपसे बहुत कुछ छुपाते हैं, ये छुपाते हैं कि ये आपसे कितना प्यार करते हैं या आप दोनों के बीच में जो चीज़ें हैं वो कितनी ज़्यादा अच्छी है। सो ये चीज़ें कहीं ना कहीं ये छुपाते बहुत ज़्यादा है, ठीक है।
इनके लाइफ में ना मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो स्नैक्स की तरह हैं, ठीक है, स्नैक्स लाइक सांप की तरह है, जो बहुत ज़्यादा इनके लाइफ में जहर घोलने का काम करते हैं। या हो सकता है आप दोनों के रिलेशनशिप में लोग नहीं चाहते कि चीज़ें अच्छी हो, ये सबके लिए नहीं हो सकता, बट हाँ कुछ लोगों के लिए है जो ये किसी के इन्फ्लुएंस में है। कोई एक ऐसा पर्सन जो इनके ऊपर लाइक बहुत ज़्यादा कंट्रोल एनर्जी रखता है, ठीक है, इनको किसी तरीके से हिडन रखने की कोशिश करता है, या इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा उन सारी चीज़ों को लेकर के आता है लाइक ये अपने लाइफ में चाहते नहीं है, ये अपने लाइफ में अबंडेंस चाहते, सब कुछ सही करना चाहते, बट इनके लाइफ में सडन ऐसा कुछ होता है जहाँ पे ये बहुत नेगेटिव एंड बहुत ही ज़्यादा खुद को पावरफुल समझने लगते हैं, ठीक है, एक अलग किस्म का एक अलग तरीके का पावरफुल ये समझते हैं, लाइक एक नेगेटिव वाइब में। पॉजिटिवली अगर ये चीज़ों को करें तो इनके लाइफ में कुछ भी हार्ड नहीं है, सारी चीज़ें मुझे इजी नज़र आ रही है, बट ये खुद से कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं चीज़ों को, ठीक है, खुद से खुद लाइक खुद को पावरफुल बनाते हैं। इनका जिद जो है ना, इनका जो जिद है, लाइक ये जो जिद करने का इनका तरीका है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रेयर है। लाइक इनको पता है कि चीज़ें किस समय किस तरीके से सामने वाले से लेनी है, ठीक है, सो इनको आता है कहीं ना कहीं किसी तरीके से ये आपको भी अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, बट अपने टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ, ठीक है, ये ध्यान में रखें कि अपने टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ ये आपको अपने लाइफ में रखना चाहते हैं। इंटेंशन बताएं यूनिवर्स। ओके, सो ये भी कार्ड आ रहा है, the moon and seven swords. So ये अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, आपके पार्टनर अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। दी डेविल की एनर्जी है, सो ये आपसे प्रभावित बहुत है, ठीक है, फिजिकल डिज़ायर है इस पर्सन को, कहीं ना कहीं फिजिकली बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच विचार भी करते हैं ये, ठीक है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स डेफिनेटली अपने लाइफ में कितना भी ग्रो कर ले, आगे बढ़ जाए, बट आपके बिना इनको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट सा फील होता है। इनको ऐसा लगता है कि आपके रहने से इनके लाइफ में वो पॉजिटिव ऊर्जाएं रहती है जिसका उपयोग करके ये अपने लाइफ में खुद को भी अबंडेंट बनाते हैं, ठीक है। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव इनके अंदर जो विचार है वो किस तरीके का कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस या तो इनको कोई कर रहा है, मैंने क्या कहा, स्नेक वाले कुछ लोग हो सकते हैं जो बताते कुछ और है, पीठ पीछे कुछ और होते हैं, ठीक है। सो इस तरीके के लोग इनके लाइफ में है, किसी तरीके से ये खुद को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, इनको एनर्जी महसूस होती है, ओके, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, बट आपके पर्सन एक ऐसे व्यक्ति है जिनको लाइक फील होता है, ठीक है, डेफिनेटली ये फील कर पाते हैं, किसी तरीके से ये गेस कर पाते हैं, कुछ तो है जो मुझे किसी की तरफ खींच रहा है या कुछ तो है जो मेरी लाइफ में मुझे अच्छा नहीं फील करवा रहा है, ओके। सो ये इनके खुद के थॉट्स भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई ब्लैक मैजिक या किसी तरीके का कोई स्पेल तंत्र वगैरह किया गया हो, ठीक है, बट हाँ इनको कुछ चीज़ें जो है वो बहुत ही नेगेटिवली इफेक्ट करती हैं इनके लाइफ में। इनको ऐसा लगता है कि ये चीज़ें मुझे बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट डाल रही है, ठीक है, बट इनको मैं लाइक मुझे ऐसा लग रहा है दी डेविल की एनर्जी यहाँ पर रिप्रेजेंट हुई है। सो आपके पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपसे फिजिकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं, फिजिकली आपसे इन्वॉल्व होना चाहते हैं, और लाइक इनकी डिमांड है, इनकी नीड है कि आई लाइक दैट पर्सन, ठीक है, मुझे इस यही पर्सन चाहिए, मुझे इसी से प्यार है एंड मैं इसी के साथ रहना चाहता हूँ या जीवन में मुझे इसका साथ चाहिए।
ओके, किसी तरीके से ये आपके पार्टनर जो है आपके साथ रहना ज़रूर चाहते हैं। ओके, रहने वाली एनर्जी है, साथ रहना चाहते हैं, क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं आपके साथ, डेफिनेटली क्रेव करते हैं आपके लिए। फिजिकली इंटीमेसी बहुत है, अगर पास्ट में आप दोनों फिजिकल रह चुके हो सो उस मोमेंट को आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा याद करते हैं, ठीक है। अगर नहीं हुए हो सो इनकी बहुत ज़्यादा इच्छा है आपके साथ इंटीमेट होने की, क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की। यस, ये आपके साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। इनको लाइक आपके सामने वो, आपके साथ वो स्पेशल बॉन्ड को ये फील करना चाहते हैं, स्पेशली ये नाइट के टाइम पे ये ज़्यादा आपको याद करते हैं, ठीक है, ताकि आपके साथ वो स्पेशल बॉन्ड बने, ठीक है, जो इनको लाइफ टाइम याद रहे। सो, जो हेल्प, जो मदद जो किया है ना आपने अपने पार्टनर के लिए, डेफिनेटली इनको बहुत ही ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्ट करता है, बहुत प्रभावित करता है, ठीक है। सो आपके पार्टनर चाहते ज़रूर है कि आपके साथ रहें, उन सारे लम्हों को लाइक आपके साथ ये बिताना चाहते हैं जो इन्होंने कभी अपने लाइफ में एक्सपीरियंस नहीं करा है, ठीक है। चाहे आपके पर्सन के लाइफ में कोई भी हो, बट डेफिनेटली वो आपके साथ एक क्वालिटी टाइम चाहते ज़रूर है अपनी लाइफ में, ओके। सो ये एक चांस चाहते हैं आपसे, ये इनकी थॉट्स में मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। एक्शन नहीं बता रही मैं, इनके थॉट्स आपको बता रही हूँ कि ये क्या सोचते हैं या फिर ये क्या चाहते क्या है आपसे, ठीक है। सो बहुत अच्छा कुछ चाहते हैं ये, हालांकि इनको उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता कि पास्ट में क्या हुआ या क्या लड़ाई झगड़े हुए, क्या आर्गूमेंट हुआ। ये समझते हैं कि यस हर रिलेशनशिप में होता है। सो मिट्टी डालने का सोच रहे हैं ये एंड चाहते हैं कि चीज़ें सही हो जाए, बट एक्शन नहीं है, okay. We have never only be friends, तो मैंने क्या कहा, ये आपकी तरफ अट्रैक्ट है, आपसे फिजिकली इन्वॉल्व होना चाहते हैं। सो फ्रेंड्स की तो आप सोचो ही मत कि आप दोनों फ्रेंड्स हो, ठीक है। इमोशंस हैं बट भर भर के इमोशंस हैं। I made many mistakes, इनको पता है कि इन्होंने बहुत सारी गलतियां करी है और वो गलती कहीं ना कहीं माफ़ी के लायक नहीं है। फिर भी I will wait for you, फिर भी आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि किसी तरीके से तो कभी तो वो समय, वो दिन आएगा इनकी भी लाइफ में जहाँ पे आप भी इनको लाइक एक चांस ज़रूर दोगे, ठीक है। I regret I even lost the friendship with you. So इनको रिग्रेट है कि जो फ्रेंडशिप, जो बॉन्ड था आप दोनों में, कि स्ट्रांगली बॉन्ड था, अपनी गलती की वजह से, अपनी बचकानी हरकतों की वजह से कहीं ना कहीं इन्होंने वो भी खोया है। सो इनको अफसोस तो है, ठीक है। तो आ, कहीं ना कहीं आ, ये बता दे या छुपा ले, इनको समझ में नहीं आता है किस तरीके से आपको आपको मनाए, आपको बताए, because इनको समटाइम्स बहुत ज़्यादा ऐसा फील होता है कि यो आप उनको प्यार नहीं करते या फिर आप दोनों में वो बॉन्ड, वो स्पेशल बंधन नहीं रहा, ठीक है, जो आपके साथ इनको पास्ट में महसूस होता था। सो किस तरीके से बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नज़र आ रही है, ठीक है, जिसके कारण ये रोते और ये सोचते भी है कि आप इनके लाइफ में अगर वापस आ जाओ तो चीज़ें जो है कम्प्लीटली चेंज हो जाएंगी और सब कुछ अच्छा अच्छा सा हो जाएगा, ठीक है, सब कुछ बहुत ब्यूटीफुल रहेगा। I think about you day and night, so ये आपके बारे में दिन रात सोचते हैं भाई, इतना। तो ये आपके बारे में सोच विचार बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं। एंड मैसेजेस भी ऐसे ही दे रहे हैं कि I think about you day and night. So आज रात कहीं ना कहीं आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ये चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में चीज़ें सही हो जाए, ओके। सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक ज़रूर कीजिए। सो मैं मिलती हूँ आप सभी से अगले रीडिंग में। Bye guys.